गुड मॉर्निंग तो यह जो वीडियो में बना रहा हूं यह इस्पेशली उन साथ्यों के लिए बना रहा हूं जो की एक्सेस डेटा की किसी भी रेडियो या फिर एक्सेस डेटा की D808 हो या कोई भी रेडियो हो उनमें इशू फेस कर रहे हूं जैसे कि मैंने भी दो दिन पहले एक वीडियो डाला था कि हाउ टू क्लेम यूर वारंटी फोर एक्सेस डेटा D808 हला कि टैटल कुछ और था तो उसके बाद कई सारे साथ्यों के मेरे पास कमेंट्स आए और मेरे मेल एडी पर कुछ इमेल्स आए कि मैं कनेक्ट नहीं कर पार रहा हूं रेडिवाव स हैं वहाँ पर उप्शन नहीं आ रहा है तो जिससा कि मैंने बोला था कि आप कि अप के थुरू अगर कनेक्ट करने की कोशिश करोगे तो नहीं हो पाएगा उसके लिए आपको अलग से खुलना पड़ेगा ब्राउजर पर तो आप फोन पे भी कर सकते हैं PC है तो वैल एंड डी 808 में इशू आ गया है और एक साल भी नहीं हुआ है तो घर में भी रखा रखा वैसे बरबाद हो जाएगा रेडियो तो उसे बेटर रेकप कंप्लेंड करके देख लिए जो भी कुछ मिलता है तो एडिशनल बेनिफेट होगा तो उसी के लिए मैं भी ये वीडियो बन जाइए था तो मैंने उनका लोग-इन कर रेडियल करा अपने पीची पे और फिर उनका मेनी कंप्लेइन Lab कर रेडियू की तरफ से उनको मेंसेज आ जाए गा एक-डो दिन में तो अभी फिलाल मैं आपको बता दिता हूं कैप कैसे कनेक्ट करेंगे एडियॉ-डी वाउ की ही है जो कि काफी बढ़ियां चल रहा है इस वक्त सिर्फ fine tuning knob में इसमें इशू है बाकि इसमें कोई भी इशू फिलाल तो नहीं आ रहा है कि इस तरह से सर्च बार में जाएंगे और यहां पर टाइप करेंगे दूसरे नमर पर देख लिजिए दूसरे नमर पर Amazon India official website desktop login जो दूसरे नमर पर आ रहा है यह डालेंगे तो आपका इंडिया का Amazon खुलेगा अगर आप Amazon.com डालते हैं तो आपका USA का खुल जाएगा फिर आपको country जब सेलेक्ट करेंगे तो दिक्कत होगी यह जब खोलेंगे तो उसकाद आपको पहला एक sponsored वाला रहा है एप का यह दूसरे नमबर पर देखिए लिखा हुआ है sign in इस पर क्लिक करना है अब यहां पर sign in का option आ रहा है तो यहां पर आप अपनी email id पासवर्ट जहां जो भी तरीके सापने login किया हो phone number के तुरू आप login करेंगे login के बाद आपका यह वाला page खुलेगा जहां आपको उपर corner में द order की details पर जाएंगे जिसके साथ आपका issue है वह select करेंगे find out करके पुराना है तो आप पुराना select करेंगे filter लगा कि आप पुराने order पर जा सकते है फिर उस पर आपको click करना है इसके बाद option आएगा order details का नीचे view order details पर क्लिक करेंगे तो आपका यह वाला खुल जाएगा यहा sold by by now के नीचे देखिए sold by ready wow उसके नीचे details दिख रहा हुगा sold by के नीचे details उस पर click करेंगे यहां पर आपको दो option है click करेंगे ready wow पर अब आपका यह page खुल गया जहां से आप contact करेंगे देखिए ask के question लिखा हुगा है ready wow की इस page पर ask के question पर जाएंगे आप और यहां पर आ दालेंगे जो ही details आपको डालनी है दो access data order प्लेस किया थे दो दिख रहें मैं पहले वाले पर click कर रहा हूँ देखिए क्या लिखा होना refund मिला है उसके बाद अगर इसमें से मेरा कोई option नहीं तो other पर select करेंगे फिर से other पर select करेंगे फिर none of these पर select करेंगे और यहां इसमें लिखाओ इस पर type कीजिए और यहां पर arrow icon पर click कर दीजिए आपका message sent हो जाएगा details डालके तो यह तरीका है आपके से contact करेंगे रेडिवाव की टीम से इसके बाद अगर आप इसका follow up लेना चाहते है तो अपने Amazon जो आपने app download किया हो उस पर click करें और three dot menu जो मैंने बता है था last video में उस पर click करके message center के message section में जाके आप चेक कर सकते हैं और यहां पर चेक करना चाहें यहां भी your account के नीचे आएंगे आप और सबसे नीचे आईए तो आपको दिखेगा यहां पर message center को option दिखेगा message center इसके नीचे आएगा आपको your message इस पर click करेंगे फिर आप आपको दो option दिखेंगे दूसरा वाला slide करना है buyer seller message और इसके बाद देखें आपकी सारी details जितना भी अपने चैट किया होगा वो सारा आपको यहां पर दिख जाएगा जो भी आपको message आएगा वहां से reply वो यहीं दिखेगा आप जो reply करेंगे वो भी यहीं दिखेगा फिर आपको जो भी solution मिलना होगा ready wow की तरब से वह बिलकुल मिल जाएगा तो यह वो तरीका है जिसके थुरू आप ready wow पे complain कर सकते हैं I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और थोड़ा भी अगर आपकोई helpful लगा होगा तो please वीडियो को लाइक किजिएगा और आपकी जो भी comments होगे यह जो भी query होगी इसके data comment box से जरूर बताइगे चलिए मिलते हैं आपसे next video में till then bye bye take care